इसमें अगर एक एक हेक्टेयर में रोपाई हम कर रहे हैं तो लगभग एक हज़ार वर्ग मीटर क्षेत्र में नर्सरी तैयार करते हैं। उसके लिए अगर हमारी संकर किस्म है तो उसमें 18 से 20 किलोग्राम बीज लगता है। अगर महीन दाने वाली किस्म है तो कम बीज लगता है, वो 20 से 25 किलोग्राम है। और अगर मोटे दाने की किस्म है तो उसमें 25 से 30 किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है। और बीज का उपचार करना बहुत आवश्यक होता है क्योंकि अच्छी गुणवत्ता वाले बीज ही हमें स्वस्थ पौध दे सकता है। इसके लिए सबसे पहले हम नमक का घोल बनाएं 10 प्रतिशत। इसको बनाने के लिए दो किलोग्राम हम सादा नमक लें जो बाज़ार में मिलता है और 20 लीटर पानी में घोल लें। इस घोल में करीब 15-20 किलोग्राम बीज आप डुबो दें और फिर उसमें आप देखेंगे कि जो हल्के और कमज़ोर दाने हैं वो ऊपर आ जाते हैं और उनको बाहर निकाल दें और जो स्वस्थ बीज है वो हमारा नीचे बैठ जाता है, उसको फिर इस पानी से अलग कर दें। फिर तीन चार बार इसकी धुलाई ज़रूर करें क्योंकि नमक इसमें नहीं रहना चाहिए। तीन चार बार साफ़ पानी से धुलाई करें। इसके बाद अब इसमें कवकनाशी और जीवाणुनाशी दवाइयों से इसका उपचार किया जाता है। इसके लिए हम जैसे 10 ग्राम बाविस्टीन लें और 1 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, इन दोनों दवाइयों को 10 लीटर पानी में घोल बना लें और ज़रूरत के हिसाब से इसका आप घोल बना सकते हैं, यानी 10 ग्राम बाविस्टीन, 1 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, 10 लीटर पानी। और फिर इस घोल में जो हमारा बीज है उसको रात भर यानी 24 घंटे के लिए लगभग इस बीज को हम रखते हैं। इस 24 घंटे में जो फफूंदनाशी और ये जो हमारी दवाई है ये अवशोषित हो जाती है और अंदर बैठे हुए बीमारियों को काफ़ी हद तक ये कंट्रोल कर देती है। अब इस बीज को हम टाट के बोरे पर बिछा देते हैं और ऊपर से फिर एक बोरा और ढक देते हैं और इसमें समय-समय पर हम सिंचाई और फव्वारे से हम उसमें पानी के छींटे देते रहते हैं, जिससे कि वो बीज हमारा नम रहे और उसमें अंकुरण हो जाए। इसके 24 से 36 घंटे बाद उसमें आप देखेंगे कि बीज अंकुरित हो गया है। ये अंकुरित बीज अब हमारा बुआई के योग्य हो जाता है।